Hello friends, welcome to my channel one information. दोस्तों, garbhavastha ka 8va mahina बेहद ही सावधानी भरा होता है। बड़े बुजुर्गों द्वारा भी कहा जाता है कि इस महीने अगर कोई महिला बच्चे को जन्म देती है तो उस शिशु का स्वास्थ्य ज्यादातर ठीक नहीं रहता है और परंपरागत रूप से भी ये सुना जाता आ रहा है कि आठवें महीने में पैदा हुए बच्चों को ठीक नहीं माना जाता है। तो इस मंथ में होने वाली डिलीवरी को आप कैसे ना कैसे करके भी टालें। आठवां महीना गर्भवती महिला को बहुत ही सावधानी से निकालना चाहिए। तो आइए जानते हैं वो जरूरी सावधानियां। दोस्तों, इस दौरान भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से परहेज करें, क्योंकि ऐसी जगह में एक तो भगदड़ होने की संभावना रहती है, वहीं संक्रमण होने का खतरा भी बना रहता है, जो कि गर्भवती महिलाओं के लिए जोखिम भरा हो सकता है। इस मंथ आपको बिल्कुल भी सीढ़ियां चढ़नी और उतरनी नहीं चाहिए, साथ ही कोई भी भारी काम और भारी बोझ को उठाना नहीं चाहिए। घर के काम करें लेकिन बहुत ही आराम आराम से, और ध्यान रखें कि आपको एक ही जगह पर ज्यादा देर भी खड़े नहीं होना है। आपको ऑयली, स्पाइसी और जंक फूड जैसे खान पान से परहेज करना चाहिए। घर पर बना ताजा खाना खाएं और ध्यान रखें कि एक साथ बहुत सारा भोजन ना खाएं, ये सोच के कि मुझे दो लोगों के लिए खाना खाना है। हर दो घंटे बाद कुछ ना कुछ खाते रहें और जो भी खाएं उससे अच्छे से चबाकर खाएं। रात को किशमिश और बादाम भिगोकर जरूर खाएं और हर रोज एक मुट्ठी अखरोट भी अवश्य खाएं। किशमिश आपके खून को बढ़ाता है, जिसकी जरूरत आपको डिलीवरी के टाइम बहुत अधिक पड़ती है। और बादाम और अखरोट से बच्चे का दिमाग और दिल स्वस्थ और बढ़िया तरीके से विकसित होते हैं। इस दौरान आपको कम से कम तीन से लेकर चार लीटर पानी जरूर पीना चाहिए। ये आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखेगा और डिलीवरी नॉर्मल होने में भी मदद करेगा। साथ ही इस दौरान आपको फ्रूट जूस भी लेना चाहिए। अपने वाटर लीकेज का ध्यान भी जरूर रखें, ज्यादा हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि ज्यादा वाटर लीकेज का मतलब आपके गर्भ में पानी की थैली का फटना भी होता है। ऐसे में अचानक डिलीवरी की नौबत भी आ जाती है। दोस्तों, आगे जानकारी देने से पहले एक बार मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन को हिट करके साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी आगे आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। इस दौरान घर में ब्रीदिंग एक्सरसाइज जरूर करिए और आप चाहें तो अपने घर और आसपास के पार्क में हल्के फुल्की मॉर्निंग वॉक और इवनिंग वॉक ले सकती हैं। ये सब आपकी डिलीवरी टाइम को आसान और नॉर्मल होने में सहायक होती हैं। इस आठवें महीने में बिल्कुल भी स्ट्रेस ना लें, अच्छा म्यूजिक सुनिए, अच्छी धार्मिक पुस्तकें पढ़िए, क्योंकि अब गर्भ में आपका शिशु वही सुनता और समझता है जो आप चाहती हैं। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye.